हेलो फ्रेंट्स आज का जो सेशन है ब्सक्री कली बहुत इंपोर्टेंट सेशन है हाउ टो क्रेक आई टी इन फस्ट अटेंट क्या पॉसिबिल है कि हम आई टी फस्ट अटेंप में क्लियर कर सकें मेरा जवाब है definitely yes कैसे इसी बात पर हमारा एक session है और आप मेंसे जो लोग भी IIT की preparation कर रहे है definitely इस session के बाद आपके अंदर एक confidence बिल्ड होगा और आप भी first attempt में IIT को clear कर सकते हैं IIT means as well as advance पहले हमें समझना पड़ेगा कि हम first attempt में कैसे clear कर पाएंगे IIT more than 12X student देते हैं competition definitely high है इसमें कोई doubt नहीं पर फिर भी अगर हम देखें IIT के record को तो more than 80% student first attempt में clear करते हैं कौन से student के लिए नहीं कर पाते हैं और कौन से कर सकते हैं पहले ये हमारे लिए समझना जबुरी है आप कैसे कर सकते हैं IIT की preparation कब से start करना better option है ये सबसे important question होता है अगर आप मुझसे पूछेंगे सबसे अच्छा time कौन सा होता तो मैं बोलूँ का class 9 और class 10 best time है पर 22 चांस आप class 9 तो 10 क्रॉस करगा 11th then no problem 12th में भी हैं तो no problem but differences क्या होगा वो हमारे लिए जानना जब होगी है क्योंकि एक बच्चा जो 9 से preparation कर रहा हो एक 10 से preparation कर रहा हो एक 11 से preparation कर रहा हो और एक 12 में start किया obviously जो 9th class वाला होगा वो कुछ आगे होगा 10th वाला उससे कुछ पीछे होगा 11th वाला उससे कुछ पीछे होगा 12th वाला उससे कुछ पीछे होगा इस concept को हमें समझना पड़ेगा कि हमें कब से करना होगा definitely अगर कोई class 9 से start कर रहा है तो उसके उपर pressure definitely बहुत कम होगा 10th से कर रहा है obviously उसके उपर भी pressure कम होगा 11th से कर रहा है थोड़ा compare to 9th 10th जादा होगा बट 12th में हैं तो बहुत जादा pressure होगा बट उस pressure को हमें handle करना आना चाहिए IAT में select कोई बच्चा क्यों होता और कोई क्यों नहीं होता ये अगर concept clear है हमारा तो कोई problem नहीं है मेरे पास बहुत सारे student ऐसे आते हैं जो मुझसे बोलते हैं कि sir मुझे 12th class की study करनी है IAT की preparation तो मैंने कर ली इस coaching से या इस coaching से मैं उनसे एक ही question पूछता हूँ क्या IAT में subject कुछ अलग होते है history मैस होता है क्या बोलते हैं नहीं sir वो जो 11-12 का मैस है तो जब मैं फिर उनसे ये question बोलता हूँ कि जब वो 11-12 का ही मैस है तो आप IAT का syllabus कर चुके है और 11-10 में score नहीं बना सकते है यह कैसे possible है तो बोलते हैं sir वो 11-12 के साफसे नहीं पड़ा जूट बोलते हैं वो जो इस्क्रूएंट यह बोलता है कि मैंने IAT की preparation करी है पर 11-12 की नहीं करी या 11-12 की उस level पे नहीं हुई तो कहीं ना कहीं वो गलत है सबसे पहले हम समझें कि आयटी का रास्ता 11 और 11 और 12 के syllabus से जाता है राइट 11 और 12 के syllabus से जाता है physics chemistry math पढ़ना होता है इन 3 subject में को differentiate करना भी आना चाहिए कि हम कि subject पर किस धन से weightage दें एक सबसे important book होती है NCERT की यह book chemistry के लिए तो बहुत ही ज्यादा important है अगर मैं बात करूँ subject chemistry की तो मैं आपको बोलूगा कि chemistry आप NCERT की एबुक से पढ़ें और previous year के आयटी के five year के paper solve करने chemistry के लिए सब्विशेंट है physics के लिए मैं बोलूँगा तो theory पे strong command होना चाहिए theory plus practice पर theory का 60 to 70 परसेंट practice वाला part है 30 to 40 percent physics में बहुत लोग ऐसी करवड करते हैं कि numerical पर ज्यादा focus करते है theory पे concept बनाए बिना यह एक wrong track हो सकता है ऐसे ही हम बात करें मैस की मैस का बिल्कुली pattern different है पहले एंसी आयटी की बुक सॉल्व करें फिर कोई भी बुक आड़ी शर्मा आरे सक्रवाल की बुक completely at least two time सॉल्व करें दिन competitive exams की कोई guide सॉल्व करें उसके बाद आयटी के previous year के paper सॉल्व करें अगर आपके pattern का आपका पढ़ने की study का pattern सही है तो आप first attempt में clear कर सकते हैं अब बात आती है कि हम कहां lag करते हैं अगर हमारे 11 12 के concept strong नहीं हैं तो हम कहीं ना कहीं lag कर रहे हैं कई बच्चे मैंने जैसे 9 10 के कुछ बच्चों की कभी कभी क्लास लेता हूं कुछ बच्चे इतने अच्छा perform करते हैं कि क्लास 9 या 10 में जैसे मैं NTSC की कुछ क्लास लेता हूं 11 12 का भी से लेवस आता है ऐसे बच्चे तो obviously पहले attempt में select होंगे अब कोई नहीं यहां तक सोचा ही नहीं है यहां पर आकर आप प्लान कर रहा हो कोई दिक्कत नहीं 11 में कोई दिक्कत नहीं 12 में भी कोई problem नहीं बट आपको इनको अगर इन से आगे निकलन हैं तो यह two hour study करते हैं यह माल लीजे three hour करते हैं यह four hour करते हैं तो आपको obviously six hour करने होंगे क्योंकि जब तक आप उस level पर पढ़ा ही नहीं करेंगे जो IIT selection के लिए required है जब तक IIT में selection नहीं हो सकता तो हम यह बात समझें second कोई भी topic पढ़ें अब selection कैसे होगा उस पर बात कर हैं कोई भी topic पढ़ें जैसे suppose आपने मैस में बाइनिमिल थेरम पढ़ा ठीक है एक एक एक्जामपल मैस से लेते हैं क्योंकि मैं मेरा subject मैस से तो मैं आपको ज्यादा अच्छे से समझा पाऊंगा पर जो बात में मैस के लिए बोला हूं फिजिक्स के लिए अप्ली के बाले सबसे पहले बाइनिमिल थेरम पढ़ा तो हमने पहले पूरा थेरी पार्ट कवर किया अब बाइनिमिल थेरम क्लास 11 का चैप्टर है बहुत ही कम पोर्शन दिया हुआ है कॉम्टिटिव एक्जाम के साफ से बहुत है पहले मैंने NCRT से बाइनिमिल किया फिर मैंने कोई भी उससे पूरा बाइनिमिल थेरम कवर किया इंडवांस नहीं पहले मैंने के कोष्ण किया सॉल्व हो रहे है अगर हो रहे तो मैंने थीक तरीके से पढ़ाई किये नहीं हो रहे है मतलब मुझे कही न कही अभी भी theory में problem है बापिस मैं binomial theorem के practice question की practice करूँगा फिर मैं देखूँगा कि मुझसे binomial theorem के questions हो रहे हैं कि नहीं पहले एक एक topic पे focus करते हुए चलें हो रहे हैं, main solve हो गया, फिर देखिए कि advance में किस level पे question पूछें और याद रखिएगा mains और advance की preparation एक साथ करनी है बाद में नहीं IIT के exam के बाद mains और advance में बहुत ज़्यादा time में difference नहीं होता है तो अगर हमने पहले से ही advance की preparation नहीं करी तो हम advance नहीं निकाल पाएंगे, mains तो निकाल सकते हैं दूसरा अपने आपको खुद को evaluate करना है कि हम किस scale पे हैं अगर मुझसे 11-12 का मैस ही completely solve नहीं हो रहा है तो मैं बोलूँगा कि ये मत सूची कि मैंने massively इसलिए IIT निकालना है ये भी बहुत common problem है कि जो बच्चा मैस लेता उसे लगता IIT निकालना है जो bio लेता है उसको लगता है मुझे medical निकालना है पर ये true नहीं है बहुत सारी opportunity हैं बहुत सारे option होते हैं हम according to मतलब सबसे important है कि हम अपने आपको समझें कि हम किस level पे perform कर रहा है अगर मुझे ऐसा लगता है कि मैं 12 में 90% के साफ से पढ़ाई नहीं कर रहा हूँ तो मैं अभी IIT वाइटी सब छोड़ दूँगा पहले मेरा focus होगा कि मुझे 12 में 95% बनाने क्योंकि अगर मैं 12 में 95% बना रहा हूँ मेरे concept strong है और वही concept से तो मैं IIT निकाल सकता हूँ ऐसे कैसे हो सकता है कि 12 में मैं 60% की लाइक भी नहीं हूँ और मैं IIT की पढ़ाई कर रहा हूँ possible नहीं है तो सबसे पहले अपना judgment बिलकुल सही करिए तो आप ये भी देखिए कि आप IIT में में मेंस के साफ से preparation कर रहा है advance के साफ से कर रहा है या दोनों के साफ से कर रहा है अब उसका तरीका मैंने आपको बताया आप किसी भी topic को complete करिए मेंस के question ही अगर अच्छे से नहीं बन पा रहा है क्योंकि वे क्या है मेंस जब तक क्लियर नहीं होगा मैंद वांस में जाही नहीं सकते इसका कट आप के बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते तो बैटर यह है ना कि हम पहले अपने आपको मेंस के लिए 100% समझे तो आप किसी topic को करते सब्सक्राइब आपने calculus से start किया कल्कुलास कहां से start किया function से तो function करा limit continuity differentiability differentiation application of derivative indefinite integral definite integral differential equation एक line से पहले theory फिर then subjective book subjective book को two time solve करने के बाद IIT मेंस के question फिर देखा कितने नहीं बन पाए then उन questions को समझा कि क्यों नहीं बने क्या चीज़ थी जो हम नहीं कर पाए cover क्योंकि 11-12 की book में IIT वाला काई portion नहीं मिलता तो उसके लिए आपको additional कोई भी book लगेगी वो ले सकते हैं जब आप IIT मेंस के paper को comfortably solve कर पा रहे हों then फिर advance पर जाए अब advance के जब आप paper solve कर रहे हैं फिर आप अपने आपको advance के लिए develop करें obviously जब नाम भी के advance है तो question का level भी smart होता है advanced level के question होते हैं दूसरा हम जो paper solve कर रहे हैं उसमें time management भी बहुत important है कि पर question कितना time लग रहा है हम मेंस की question to solve कर रहे हैं पर ज्यादा time ले रहे हैं वो भी हमारे लिए negative हो सकता है बिल्कुल ऐसे ही physics और chemistry में भी करना है chemistry थोड़ा सा याद तो करना ही पड़ेगी अगर याद नहीं करेंगे तो questions नहीं कर पाएंगे पर chemistry आपके लिए scoring होता है time saving होता है और ncrt की book chemistry के लिए तो बहुत ही अच्छी बुक है वैसे तो तीनों के लिए physics chemistry मैस तीनों में हमको ncrt की book solve करनी है बट especially chemistry में तो हमें करना ही है इस book को even ncrt की book इतनी अच्छी कि कोई कर रहा है वहां तक अगर किसी ने ncrt की book से अच्छे से preparation किये बहुत help करती है तो आपको इस book को solve करना ही है chemistry में आपके efforts अच्छा ratio क्या होना चीए तो मैं हमेशा बोलूंगा 3 is to 2 is to 1 physics, math, physics and chemistry इसका मतलब क्या है सब्पोज मैं per day six hour study कर रहा हूं तो three hours math को दूँगा two hour physics को दूँगा one hour chemistry को कई बार थोड़ा बहुत plus minus हो सकता है पर math क्यूंकि practice मांगता है तो math में आपको ज्यादा time देना होगा physics conceptual subject है total concept बनाने वाला topic है तो आपको physics में थोड़ा कम पर फिर भी math के आसपासी time देना होगा chemistry में आप थोड़ा कम time देंगे तो भी चलेगा दूसरा जो भी चीजे पढ़ते जाते हैं उसके short notes बनाते चलें बाद में revision के काम आता है कई चीजे हम अब इसको याद कैसे रखें यह बहुत important चीज है कि हम इसे long term याद कैसे रखें तो जब भी आप study करें तो एक छोटी सी टेक्निक जभू याद रखेगा study करने के बाद one hour two hour के बाद two three minute अपने आपको दीजिए five minute दीजिए जैसे computer में हम कोई work करते हैं और जाब उसे हम save करते तो एक वाइल फोन यूज करना ना किसी से बात करना पहले उसको इस्टोर करना रात को सोने से पहले जितनी चीज़े आपने पढ़ी एक blank paper पे लिख सके तो बहुत ही अच्छा है और नहीं तो लेट के जो दिन भर में पढ़ा है वह रिवाइज करिए अगले दिन जब सुबह पर 9-10 के concept भी यूज में आते हैं इसलिए कोई student अगर 9-10 से preparation कर रहा है तो उसके chance compare to 11-12 के बहुत ज़्यादा selection के होते हैं क्योंकि वो पीछे से ही preparation कर रहा है को 11-12 में कर रहा है तो उसके efforts का level बहुत ज़्यादा लगता है और बिना efforts के वो possible नहीं है तो एक systematic approach के साथ preparation कर करिए आपका बिल्कुल first time में होगा और जितना पहले आप start कर सकते हैं उतना पहले start करिए per day के target set करिए हर topic को बहुत धीरे-धीरे seriously solve करिए और previous year के paper कोई भी topic पढ़ने के बाद previous year के अगर आप paper solve नहीं कर रहे हैं तो आप समझ लीजे कि आप competitive level की preparation नहीं कर रहे हैं even board exam मे में भी आप score करना चाहते हैं 100% 12th में या 10th board में उसका भी ही pattern है कि last five year के papers को completely written work के साथ अगर हम solve करें इस question का क्या answer होना चाहिए इस question का क्या वो ही आपको advantage देगा अगर हम writing work के साथ study नहीं कर रहा है ये भी एक negative point हो सकता है तो यह समय ना है तो 12th board में भी score करने का pattern यही क previous year के paper solve करें IAT में भी सबसे important है कि previous year के paper की study के बिना आप समझ ही नहीं पाएंगे कि आपको पढ़ना क्या है क्योंकि question जो IAT में आते हैं वो tough नहीं होते हैं बहुत अच्छे होते हैं simple होते हैं मैंने कई सारे questions के math के video भी डालें आप देखो गए तो आपको ऐसा लगेगा ह नहीं कि यह question ऐसे भी solve हो सकता इतना simple था पर क्योंकि दिमाग में कहीं नहीं होता तो एक रखता है कोई नहीं कोई नहीं कोई बात होगी ऐसा नहीं question बहुत लॉजिकली tricky होते हैं और अगर हम 2010 के बाद की बात करें तो paper के pattern में बहुत change आया है 2010 के पहले paper बहुत अलग होते होते हैं second third attempt में select होने वाले बच्चों का percentage ज्यादा था पर क्योंकि अब IAT ने दो attempt कर दी हैं उसके बाद से तो वैसी first attempt बाले बच्चे ज्यादा select होते हैं बट उनकी preparation पहले से start होती है तो अगर आप में से कोई 9th 10th 11th में हैं तो best time है 12th में हैं तो अभी भी आपके पास वक्त है बट अगर आप 12th में तो पहले आपका focus बिल्कुल क्लियर रहा हैं चीकि 12th में more than 90% आ रहे हैं कि नहीं अगर आपको यह confidence है कि more than 90% आ रहे हैं देन आप IAT की preparation के लिए सही मायने में अगदार है otherwise आप पहले IT छोड़िए पहले 12th के 90 95 की preparation करिए क्यों क्योंकि जब अगर आप 90 95 बना लेंगे तो आपका अंदर एक अलग confidence होगा हो सकता आप उसी साल में निकाल ले या एक ड्रॉप लेना पड़े पर चांसस का में अगर मैं 95 के लिए पढ़ लाओं तो यह तो पका है कि मैं तो निकाली लूँगा advance depend on की मेरे पास कितना मैंने time दिया क्यों और जो भी topic cover करते हैं चाहे physics का हो चाहे chemistry का हो चाहे maths का हो उस topic का previous year का पहले mains का paper solve करें और mains का paper अगर पूरा solve नहीं होता advance नहीं करना और mains हो गया तो then go for advance इस pattern को follow करें आपको इसका एक positive result मिलेगा और कोई region नहीं होगा कि आप first time में select ना हो पाए मेरी इस बात को दिहान all the best thank you